Data structure and algorithm में आज का हमारा टॉपिक रहेगा stack. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे what is stack, full explanation मतलब stack को इम्प्लीमेंट कैसे करते हैं, stack में ऑपरेशंस कैसे परफॉर्म होता है, एल्गोरिदम, इन सभी चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेकिन सबसे पहले इसका एक डेफिनेशन हम देख लेते हैं। Stack is a linear collection of data item that follows LIFO principle. LIFO मतलब last in first out principle, where insertion and deletion takes place on one end called top of the stack. Stack जो है linear collection of data item होता है, मतलब इसमें जो एलिमेंट होते हैं वो सीक्वेंस के फॉर्म में स्टोर होते हैं और सिमिलर काइंड ऑफ एलिमेंट ही हमारे stack में होते हैं, ठीक है। और ये लीफो प्रिंसिपल फॉलो करता है stack अपने ऑपरेशंस को परफॉर्म करते समय, इसका मतलब last in first out, okay. और stack में हम एलिमेंट को चाहे इंसर्ट करना हो या डिलीट करना हो, हम एक ही एंड से कर सकते हैं और उसको हम कहते हैं टॉप ऑफ द stack. अगर आपको इंसर्ट करना है फिर भी आप stack के टॉप से ही इंसर्ट कर सकते हैं, अगर आपको stack से एलिमेंट डिलीट करनी है तो आप stack के टॉप से ही डिलीट कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया stack का डेफिनेशन। अभी आपको याद क्या रखना है, stack दो मेन ऑपरेशंस परफॉर्म करता है। पहला हो गया push. push का मतलब ये हुआ कि अगर हमें अपने stack में कुछ एलिमेंट इंसर्ट करने हुए तो हम push ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे। सेम अगर अब अगर हमें कुछ डिलीट करना हुआ तो हम pop ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। और ये push और pop हमारे दो मेन काम होते हैं stack में, ठीक है। उसके बाद stack को इम्प्लीमेंट हम दो तरीके से कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में। एक होता है एरे के थ्रू हम stack को इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, सेकंड होता है लिंक लिस्ट, ठीक है। रियल लाइफ एग्जांपल का अगर हम बात करें तो सबसे पहले आप याद रखिएगा जो वीमेन होती है अगर वो चूड़ी पहनती है अपने हैंड में, मान लो यहाँ पे चार चूड़ी इन्होंने पहन रखा है, तो सबसे लास्ट में ये वाली चूड़ी इन्होंने पहनी है, ठीक है। तो अगर इनको उतारना हुआ, इनको वापस से खोलना हुआ तो सबसे पहले ये चूड़ी ही निकाला जाएगा बाहर, ठीक है, यही निकलेगा। उसके बाद ये वाली चूड़ी बाहर निकलेगी, फिर इसको, फिर लास्ट में ये वाला चूड़ी निकलेगा। तो सबसे पहले जब चूड़ी पहना गया था तो ये वाला चूड़ी इन्होंने पहना होगा, और जब चूड़ी निकालने का बात हुआ तब इन्होंने ये वाला सबसे लास्ट में निकला, ठीक है, फर्स्ट इन लास्ट आउट। तो यही होता है लीफो। तो ये रियल लाइफ एग्जांपल हो गया। अभी प्रोग्रामिंग एग्जांपल देखो आप, जो आपको जानना चाहिए, जिसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे। मान के चलो हमारे पास एक एरे है, इसमें कुछ एलिमेंट्स है, ठीक है। तो अभी देखो हमारे टॉप का वैल्यू क्या होगा, टू, ठीक है। ये एरे का इंडेक्स है, तो टॉप का वैल्यू टू है। टू क्यों है? क्योंकि मैक्सिमम जो एलिमेंट है वो थर्टी है, ठीक है, जो कि stack के लास्ट इंडेक्स में यही है अभी फ़िलहाल। उसके बाद हमारा मैक्सिमम जो stack का साइज है वो फोर है, क्योंकि यहाँ तक देखो फोर तक है इसका साइज। तो अगर मान लो हम अपने stack में एक एलिमेंट इंसर्ट कर दें फोर्टी, तो अभी टॉप का वैल्यू बढ़ के क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, ठीक है। अगर हम और एलिमेंट इंसर्ट कर दें फिफ्टी, तो टॉप का एलिमेंट बढ़ के क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। stack का टॉप क्या हो गया, फोर हो गया।
अब हम अपने stack में एलिमेंट इंसर्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि देखो इसका साइज 4 था और टॉप का वैल्यू भी 4 हो गया, यानी stack हमारा फुल है। और देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, इंसर्शन करना हो या डिलीशन करना हो हम stack के टॉप से ही करेंगे। तो अभी टॉप का वैल्यू क्या है, 4, और 4 में क्या है, 50। तो ये एलिमेंट हमने इंसर्ट करा अभी। अब अगर मान लो हमें डिलीट करना हुआ 50 हम डिलीट करेंगे तो हम यहीं से डिलीट करेंगे, ये डिलीट होगा फिर ये डिलीट होगा, तो टॉप का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये दोनों डिलीट होने के बाद टॉप का वैल्यू वापस से 2 हो जाएगा। तो जो भी इंसर्शन डिलीशन होगा वो stack के वन साइड से ही होगा, टॉप से ही होगा। डिलीट भी हम यहाँ से करेंगे और अगर हमें इंसर्ट करना हुआ तो हम इंसर्ट भी यहीं से करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा प्रोग्रामिंग एग्जाम्पल। अभी चलो हम आपको push और pop operation का एल्गोरिदम कैसे लिखेंगे वो बताते हैं, उसके बाद हम प्रोग्राम भी इंप्लीमेंट करेंगे। एल्गोरिदम में सबसे पहले हम देखेंगे push ऑपरेशन का एल्गोरिदम कैसे लिखते हैं, कैसे परफॉर्म होगा। सबसे पहला स्टेप हो गया बिगिन। स्टेप नंबर 2, यहाँ पे एक कंडीशन लगा हुआ है if top equal N then. तो टॉप क्या हो गया, यहाँ पे देखो टॉप का वैल्यू क्या है 2। तो टॉप हम उसी को बोलते हैं जहाँ पे stack का लास्ट एलिमेंट है, उसी का इंडेक्स नंबर होता है टॉप का वैल्यू। तो stack का लास्ट एलिमेंट देखो ये 30 है stack में, तो इसका इंडेक्स वैल्यू क्या है, पोजीशन क्या है 2। तो ये हो गया टॉप का value equal to N. N क्या हो गया, मैक्सिमम साइज ऑफ stack. तो मैक्सिमम साइज ऑफ stack क्या हो गया 3, तो एन का वैल्यू 3 है। तो यहाँ पे क्या 2 इक्वल 3 है, ये कंडीशन हो गया फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ हम स्टेप नंबर 3 में आ जाएंगे, इनपुट न्यू आइटम। अब हमें क्या करना है, एक आइटम इनपुट करना है। तो मान लो हमारा आइटम है 40, इसको हम इनपुट करेंगे अपने stack में, ठीक है। तो टॉप का वैल्यू सबसे पहले हम क्या करेंगे, इंक्रीज़ करेंगे। तो टॉप का वैल्यू अभी क्या है, 2 है, तो 2 से अगर हम 1 इंक्रीज़ करेंगे तो ये हो जाएगा 3। तो टॉप का वैल्यू क्या हो गया अभी 3। 3 मतलब अभी हम यहाँ पे हैं, ठीक है। देन क्या करना है हमें, stack के टॉप में हमें क्या करना है, आइटम इनपुट करना है। तो stack का टॉप क्या हो गया, टॉप का वैल्यू 3 है, तो stack का टॉप अभी ये है। तो यहाँ पे क्या करना है हमें, आइटम को इनपुट करना है, यानी ये वाला आइटम हमें यहाँ पे इनपुट करना है, ठीक है। उसके बाद एग्जिट। देन यही सेम एल्गोरिदम अगर हम अगेन फॉलो करें, step number 1 begin, step 2 condition if top equal N, तो टॉप का वैल्यू क्या है 3, एन का वैल्यू क्या है 3। तो यहाँ पे देखो ये दोनों क्या है, इक्वल है, 3 इक्वल इक्वल 3। जैसे ही ये दोनों इक्वल है इसका मतलब हमारा stack फुल है, देखो फुल है। तो अभी क्या प्रिंट होगा, overflow and exit. Overflow and exit का मतलब अभी stack में एलिमेंट हम इंसर्ट नहीं कर सकते, push नहीं कर सकते, ये फुल है, ओवरफ्लो हो जाएगा, ठीक है। और एग्जिट मतलब प्रोग्राम यहीं पे बंद हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा सिंपल सा एल्गोरिदम push ऑपरेशन का। अब हम देखेंगे write algorithm for pop operation का एल्गोरिदम हम कैसे लिखेंगे। सबसे पहला step begin, step number 2 हमारे पास एक कंडीशन है टॉप इक्वल माइनस वन। तो यहाँ पे देखो हमारे एरे में टॉप का वैल्यू क्या है, 0। 0 क्यों है, क्योंकि एक ही आइटम है हमारे stack में और जिस भी पोजीशन पे लास्ट आइटम होता है हमारा वही टॉप का वैल्यू होता है।
और एन का वैल्यू क्या है? टू। एन मतलब एरे का मैक्सिमम इंडेक्स, तो मैक्सिमम इंडेक्स क्या है? टू, तो एन का वैल्यू टू। तो यहाँ पे कंडीशन है टॉप इक्वल माइनस वन, तो टॉप का वैल्यू ज़ीरो है, तो यहाँ पे क्या ज़ीरो इक्वल माइनस वन है, कंडीशन ये हो गया फॉल्स। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हुआ, अभी हम स्टेप थ्री में आएंगे। यहाँ पे stack का टॉप हम सेलेक्ट करेंगे। stack का टॉप मतलब टॉप का वैल्यू ज़ीरो, तो stack का टॉप मतलब अभी हम यहाँ पे हैं, ठीक है। तो ये आइटम को हम सेलेक्ट कर लिए हैं। देन क्या करेंगे, हम टॉप का वैल्यू डिक्रीज़ करेंगे। जैसे ही टॉप का वैल्यू हम डिक्रीज़ करेंगे तो ज़ीरो से ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। उसके बाद हमें प्रिंट में मिलेगा आइटम डिलीटेड, यानी ये जो आइटम था वो डिलीट हो चुका है, ठीक है, क्योंकि टॉप का वैल्यू माइनस वन हो गया है। फिर हो गया एग्जिट। अब अगर सेम एल्गोरिथम को हम अगेन रन करें, बिगिन, स्टेप नंबर टू क्या हो गया, कंडीशन है टॉप इक्वल माइनस वन, तो टॉप का वैल्यू क्या है माइनस वन। तो यहाँ पे अभी हमारा कंडीशन क्या बनेगा, हमारा कंडीशन अभी बनेगा minus one equal minus one, ये भी माइनस वन है इक्वल टू माइनस वन, तो ये कंडीशन अभी क्या हो गया, ट्रू हो गया। जैसे ही कंडीशन ट्रू हुआ मैसेज प्रिंट होगा अंडरफ्लो एंड एग्जिट। इसका मतलब क्या हुआ कि stack में एक भी एलिमेंट अभी अवेलेबल नहीं है डिलीट करने के लिए, इसीलिए अंडरफ्लो एंड एग्जिट प्रोग्राम यहीं पे टर्मिनेट हो जाएगा। तो इस तरीके से हमारा ये एल्गोरिदम काम कर रहा है pop ऑपरेशन का। अभी चलो हम एक प्रोग्राम इंप्लीमेंट करते हैं सेम एल्गोरिदम यूज़ करके। प्रोग्राम में सबसे पहले हम आपको प्रोग्राम को रन करके आउटपुट दिखाते हैं, उसके बाद हम आपको कोड समझाएंगे कि ये काम कैसे कर रहा है, ठीक है। तो चलो इसको हम रन करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारे पास चार ऑप्शंस आया है स्टार्टिंग में ही। तो आप यहाँ पे मेन फंक्शन में ही देख लो, एक वेरिएबल है चॉइस और दूसरा वेरिएबल है आइटम। चॉइस वेरिएबल का काम ये है कि हम इसमें एक वैल्यू इनपुट लेंगे अपने चॉइस के लिए कि हम क्या ऑपरेशन परफॉर्म कराना चाहते हैं, ठीक है। वन से push होगा, टू से pop ऑपरेशन परफॉर्म होगा, थ्री से हम देख पाएंगे stack में कितना एलिमेंट है, फोर से प्रोग्राम हम बंद कर सकते हैं। आइटम वेरिएबल का यूज़ हम करेंगे एलिमेंट को इनपुट करने के लिए stack में। तो चलो सबसे पहले हम आउटपुट देख लेते हैं, उसके बाद हम आपको कोड समझाएंगे प्रोग्राम कैसे काम कर रहा। तो अगर हम चॉइस वन प्रेस करेंगे, इसका मतलब हम एलिमेंट push करना चाहते हैं stack में। तो अभी हमें एलिमेंट इनपुट करना होगा, तो हम टेन इनपुट कर रहे हैं। अगेन हम एक एलिमेंट इनपुट करेंगे ट्वेंटी, अगेन मुझे इनपुट करना है थर्टी। हम आपको बता दें हमारे जो एरे का साइज है वो फाइव एलिमेंट्स का साइज है, ठीक है। तो फाइव एलिमेंट्स ही इसमें आएगा। उसके बाद हम अगेन फोर्टी इनपुट करते हैं, एक बार और हम एलिमेंट इनपुट करते हैं फिफ्टी। अभी मुझे देखना है stack में कितना एलिमेंट है, हम थ्री प्रेस करेंगे, थ्री से डिस्प्ले हो जाएगा। तो आप देखो stack में हमारे फाइव एलिमेंट्स आ चुके हैं। अगर अभी हम अगेन एलिमेंट इनपुट करें अपने stack में, सिक्सटी इनपुट कर रहे हैं हम, तो देखो क्या बोल रहा है, ओवरफ्लो एंड एग्जिट। इसका मतलब अब आप इंसर्ट नहीं कर सकते क्योंकि हमारे stack का जो साइज है वो फाइव एलिमेंट्स का ही था और हमने फाइव एलिमेंट इंसर्ट कर लिया है, इसीलिए अब आप इंसर्ट नहीं कर सकते।
तो ठीक है, अब हम क्या करेंगे, टू ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे, ठीक है। एलिमेंट को डिलीट करना है हमें तो हम टू प्रेस करेंगे चॉइस में। तो सबसे पहले टेन आया था, ठीक है, सबसे लास्ट में फिफ्टी आया था, लेकिन जब हम डिलीट करेंगे ना, देखिएगा जो एलिमेंट सबसे लास्ट में हम इनपुट किए थे वो सबसे पहले डिलीट होगा। ये देखो फिफ्टी गया, अभी अगर हम देखें तो देखो यहाँ पे फिफ्टी नहीं है। अगेन अगर हमें डिलीट करना हुआ तो देखो फोर्टी डिलीट हुआ, देखो अभी stack में तीन एलिमेंट ही बचे हैं। फिर अगर मैं डिलीट करूँ थर्टी डिलीट हुआ, अगेन ट्वेंटी डिलीट हुआ, अभी एक एलिमेंट ही है हमारे stack में टेन। अभी अगर टेन को भी हम डिलीट कर दें तो टेन भी डिलीट हो गया। अब देखो stack हमारा एम्प्टी है, stack में कुछ भी नहीं है, ये खाली हो चुका है। अब अगर अगेन हम टू प्रेस करें कुछ डिलीट करने के लिए तो देखो अंडरफ्लो एंड एग्जिट। ऐसा इसलिए क्योंकि stack हमारा एम्प्टी है, हम डिलीट नहीं कर सकते। अब अगर मुझे प्रोग्राम को टर्मिनेट करना हुआ तो हम फोर प्रेस करेंगे तो देखो प्रोग्राम टर्मिनेट हो गया। इसका मतलब ये प्रोग्राम बिल्कुल सही से काम कर रहा है। अब चलिए हम आपको समझाते हैं ये प्रोग्राम कैसे काम कर रहा है, क्या कोड है इसका। दो वेरिएबल है, ठीक है। चॉइस में हम क्या कर रहे हैं, अपना चॉइस का वैल्यू इनपुट ले रहे हैं कि हमें क्या ऑपरेशन परफॉर्म कराना है। आइटम वेरिएबल का यूज़ कर रहे हैं हम आइटम को इंसर्ट करने के लिए, ठीक है, या फिर डिलीट करना हुआ तो इसी वेरिएबल के थ्रू हम डिलीट भी करेंगे। वन से एलिमेंट इंसर्ट होगा, केस वन में उसका कोड लिखा हुआ है। टू से क्या होगा, pop operation परफॉर्म होगा, केस टू में लिखा हुआ है। थ्री से क्या होगा, डिस्प्ले ऑपरेशन परफॉर्म होगा, केस थ्री में हमने बनाया है स्विच के। फोर से प्रोग्राम एग्जिट होगा, यहाँ पे देखो रिटर्न जीरो होगा यानी एग्जिट हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा प्रोग्राम। और अगर इन चार केस के अलावा हम कुछ भी वैल्यू इनपुट करेंगे फाइव सिक्स चॉइस में तो वो डिफॉल्ट में आएगा, इनवैलिड चॉइस बताएगा। हमने वाइल लूप के अंदर इन सभी कोड को सेटअप किया हुआ है क्योंकि हम चाहते हैं कि ये प्रोग्राम तब तक चलता रहे जब तक हमारा ऑपरेशन सही से परफॉर्म ना हो जाए, चाहे इंसर्शन हो या डिलीशन हो। ये कंडीशन ट्रू रहना चाहिए क्योंकि एक एलिमेंट इंसर्ट करने के बाद हमें दूसरा भी इंसर्ट करना पड़ सकता है, तीसरा भी कर सकते हैं हम, या फिर हमें डिलीट भी करना हुआ तो हम सेम टाइम में डिलीट करना चाहते हैं। इसीलिए हम वाइल लूप के अंदर ये सारा कोड को लिखे हुए हैं और वाइल लूप में हम वन पास किए हैं, यानी कंडीशन हमेशा ट्रू रहेगा, जब तक हम चाहते हैं तब तक ट्रू रहना चाहिए। इसीलिए ये सारा कोड वाइल लूप के अंदर है। तो अभी मान लो हम चॉइस में वैल्यू इनपुट किए हैं, ठीक है, चॉइस का वैल्यू मान लो हमने वन इनपुट किया, यहाँ पे वन आएगा तो केस वन में वो मैच करेगा। तो सबसे पहले हमें एलिमेंट इनपुट करना पड़ेगा अपने stack में, तो एलिमेंट इनपुट हम कर लेंगे। पहला एलिमेंट जब हम इनपुट करेंगे उसके बाद ही push फंक्शन हमारा कॉल हो जाएगा। तो ये जो आइटम हम इनपुट करने के लिए दे रहे हैं हम push फंक्शन से पास करेंगे। यहाँ पे पैरामीटर में push फंक्शन को हमने यहाँ पे देखो बनाया हुआ है, ये रहा push फंक्शन इंसर्शन का लॉजिक। तो यहाँ पे देखो आइटम हम रिसीव कर रहे हैं और देखो हमने एक मैक्रो वेरिएबल डिफाइन किया हुआ है जिसका साइज है, जिसका वैल्यू है फाइव, और वही मैक्रो वेरिएबल को हम यहाँ पे stack एरे में रख दिए हैं, यानी हमारे एरे का साइज ही फाइव है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमारा टॉप का वैल्यू मैक्सिमम साइज से एक कम रहा, यानी हमारा stack फुल है, हम एलिमेंट इंसर्ट नहीं कर सकते। माइनस वन इसलिए क्योंकि एरे का इंडेक्स जीरो से स्टार्ट होता है, तो जीरो से फोर में हमारा फाइव एलिमेंट आ जाएगा। और मान लीजिए टॉप का वैल्यू इस मैक्सिमम वाले वैल्यू के साइज से एक कम है, मतलब ये कंडीशन मान लीजिए फॉल्स है, ठीक है, फिर हम एल्स में आ जाएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, हम जो भी हमारा आइटम होगा उसको हम stack का टॉप में इनपुट करेंगे, लेकिन उससे पहले हम टॉप का वैल्यू इंक्रीज कर लेंगे, उसके बाद stack के टॉप में हम ये आइटम को इनपुट कर देंगे, ठीक है। उसके बाद हम प्रिंट किए हैं तो वो वैल्यू प्रिंट हो गया। एल्गोरिदम में भी हमने सेम चीज़ किया हुआ था, ठीक है। प्लस प्लस टॉप मतलब top equal to top plus one ही लिखा हुआ है, ओके, कंफ्यूज नहीं होइएगा। उसके बाद अगर मान लीजिए चॉइस का वैल्यू यहाँ पे टू इनपुट करेंगे हम, देन केस टू में आएगा, ये pop फंक्शन रन करेगा। तो इसको भी हमने यहाँ पे देखो इंप्लीमेंट करा हुआ है, सेम एल्गोरिदम फॉलो किए हैं, कुछ भी नया नहीं किए हैं। अगर टॉप का वैल्यू माइनस वन होगा यानी stack एम्प्टी है, अंडरफ्लो एंड एग्जिट, और कुछ भी हम डिलीट नहीं कर सकते। और मान लीजिए टॉप का वैल्यू माइनस वन नहीं है, देन क्या होगा, एल्स में आएंगे हम यहाँ पे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, stack का टॉप का एलिमेंट को सेलेक्ट करेंगे और उसको आइटम में स्टोर कर लेंगे। स्टोर करने के बाद हम टॉप का वैल्यू डिक्रीज कर देंगे, डिक्रीज हम बाद में करेंगे डिलीट ऑपरेशन परफॉर्म होने के बाद, ठीक है। और डिलीटेड आइटम यहाँ पे हम प्रिंट कर रहे हैं ताकि हमें पता चले कि डिलीट हो चुका है, ओके। अभी देखो अगर मान लो चॉइस का वैल्यू हम यहाँ पे थ्री इनपुट करते हैं, then case three display function call होगा। तो डिस्प्ले फंक्शन को हमने कहाँ पे बनाया हुआ है, ये रहा। इसका काम बहुत ही सिंपल है, बस डिस्प्ले करना। अगर टॉप का वैल्यू माइनस वन है देन stack खाली है, बता दो हमें, नहीं तो एल्स में आएंगे हम और यहाँ पे हम क्या करेंगे, जितना भी एलिमेंट है लूप चला के हम stack का आई को प्रिंट किए हुए हैं, ठीक है। और हमारा मान लीजिए हम यहाँ पे चॉइस का वैल्यू पास कर देते हैं फोर, देन क्या होगा, ये केस फोर एग्जीक्यूट करेगा और ये रिटर्न हो जाएगा तुरंत, यानी प्रोग्राम एग्जिट हो जाएगा, टर्मिनेट हो जाएगा। फोर के लिए हमने एग्जिट ही बनाया हुआ है, ये बस अंडरस्टैंडिंग पर्पस के लिए ये लाइन लिखा हुआ ताकि जब प्रोग्राम रन हो तो आपको समझ में आए किस चॉइस से क्या ऑपरेशन परफॉर्म होगा। और अगर इन केस वन टू थ्री फोर के अलावा चॉइस का वैल्यू अगर हम फाइव दे दें या सिक्स दे दें तब हमें बोलेगा इनवैलिड चॉइस। अगर आपको यकीन नहीं होता हम प्रोग्राम को अगेन क्या करते हैं, रन करते हैं। तो सबसे पहले हम चॉइस का वैल्यू क्या दे देते हैं, सिक्स। देखो इनवैलिड चॉइस बोल रहा है। तो हर एक कंडीशन के लिए हमारा ये प्रोग्राम बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। अभी अगर हम थ्री देंगे तो देखो stack एम्प्टी है, टू देंगे तो कुछ भी डिलीट नहीं कर सकते क्योंकि stack एम्प्टी है, तो अंडरफ्लो एंड एग्जिट। वन देंगे तो एलिमेंट इनपुट होगा, तो एलिमेंट हम इनपुट कर देते हैं टू हंड्रेड। अभी देखना है हमें इनपुट हुआ कि नहीं, देखो इनपुट हो चुका है stack में एलिमेंट। तो इस तरीके से हमारा ये प्रोग्राम बिल्कुल सही काम कर रहा है। फोर प्रेस करेंगे, एग्जिट हो गए हम, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको कोड समझ में आया होगा। अगर आप एरे का साइज इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे ये साइज बढ़ा दो, हंड्रेड कर दो, हंड्रेड साइज साइज का एरे बन गया। इसीलिए हमने एरे के साइज वाले वेरिएबल के लिए एक मैक्रो डिफाइन किया हुआ है। ये वैल्यू के साथ वेरिएबल रिप्लेस होगा और इस वेरिएबल को हमने ग्लोबली यहाँ पे इसलिए बनाया हुआ है मैक्रो में क्योंकि हम इसको बहुत जगह यूज़ कर रहे हैं। देखो एरे के लिए यूज़ किए हुए हैं, यहाँ पे कंडीशन में यूज़ कर रहे हैं, फंक्शन के अंदर, इसीलिए हम इसको ग्लोबली डिफाइन किए हैं। और हम अपना एरे भी ग्लोबली डिफाइन किए हुए हैं क्योंकि इस सेम एरे को देखो हम यहाँ पे भी यूज़ कर रहे हैं, इस फंक्शन में भी यूज़ कर रहे हैं, डिस्प्ले में भी यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए हम अपना एरे भी ग्लोबल डिक्लेयर किए हुए हैं, ठीक है। और टॉप वाले वेरिएबल को भी हम ग्लोबल बनाए हैं क्योंकि इसका भी हम हर जगह यूज़ कर रहे हैं, हर एक फंक्शन में। इसीलिए जिस वेरिएबल का रिक्वायरमेंट हमें बार बार है उन सभी चीज़ों को हम ग्लोबल बना दिए हैं ताकि बार बार हमें हर जगह इसे लिखना ना पड़े।
और ये सोर्स कोड हम आपको प्रोवाइड करेंगे, नोट्स भी हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो अगर वीडियो आपको समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब हम बात करेंगे stack के एप्लीकेशंस के बारे में, यानी stack का यूज़ कहाँ किया जाता है, ठीक है। stack का एक फंक्शनैलिटी होता है लीफो, हमने आपको बताया था, उस वजह से ये बहुत जगह यूज़ होता है, जैसे मेमोरी मैनेजमेंट, फंक्शन कॉल। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर मान लो फंक्शन कॉल का ही हम बात करें, अगर हम कोई भी फंक्शन कॉल करते हैं तो कॉलिंग का जो नेचर होता है वो stack होता है, यानी लीफो होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। अगर हम प्रोग्राम में देखें, मान लो हमारे पास फंक्शन है मेन फंक्शन, मेन फंक्शन में हमने एक फंक्शन को कॉल किया है एम वन, एम वन के अंदर से हमने एम टू को कॉल किया हुआ है, एम टू से हमने एम थ्री को कॉल किया है, ठीक है। तो सबसे लास्ट में ये फंक्शन एग्जीक्यूट हो रहा है अभी, ठीक है। ये एग्जीक्यूट होने के बाद सबसे पहले इसकी मेमोरी ही डिस्ट्रॉय होगी और ये अपने कॉलिंग के पास रिटर्न जाएगा, ये डिस्ट्रॉय हो गया। उसके बाद एम टू एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद ये अपना कंट्रोल एम वन को देगा क्योंकि एम वन से इसको हम कॉल किए हैं, देन ये डिस्ट्रॉय हो गया। अगेन एम वन क्या होगा, अपना जो भी आउटपुट है मेन फंक्शन को रिटर्न करेगा, देन ये भी क्या होगा, डिस्ट्रॉय होगा। और मेन फंक्शन सबसे पहले मेन फंक्शन क्या था, सबसे पहले हमारा मेन फंक्शन था, लेकिन सबसे लास्ट तक ये एग्जीक्यूट हो रहा है, और जबकि सबसे लास्ट में ये आया था और सबसे पहले ये एग्जीक्यूट होकर डिस्ट्रॉय भी हो गया। तो ये जो stack का नेचर होता है फंक्शन कॉलिंग में फॉलो होता है, और ये हर एक फंक्शन के लिए कुछ ना कुछ मेमोरी ऑक्यूपाई हुआ था। सबसे लास्ट में इसके लिए मेमोरी जनरेट हुआ था, इसने अपना काम खत्म किया, फिर मेमोरी इसका डिस्ट्रॉय हो गया, फिर इसका मेमोरी बना था, फिर ये डिस्ट्रॉय हो गया। तो मेमोरी भी इसी तरीके से मैनेज होता है, ठीक है। फिर हो गया हमारा stack के एप्लीकेशन में एक्सप्रेशन इवेलुएट। हम एक्सप्रेशन को इवेलुएट करने के केस में भी stack का यूज़ किया जाता है, वहाँ पे भी हम stack यूज़ करते हैं। जैसे अगर हमें किसी इनफिक्स ऑपरेशन को पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करना हुआ, प्रीफिक्स को पोस्टफिक्स में कन्वर्ट करना हुआ, तो वहाँ पे भी एक्सप्रेशन के केस में भी stack यूज़ होता है। हम एक सेपरेट वीडियो में इसको भी कवर करेंगे और एक वीडियो में हम प्रोग्राम बना के इस चीज़ को भी प्रूव कर देंगे, ठीक है। फिर बैक ट्रैकिंग के केस में भी stack यूज़ होता है। जैसे कभी-कभी हमें कुछ स्टेप्स रिमेंबर रखने पड़ते हैं ताकि हम अपने करंट सॉल्यूशन को इजीली करेक्ट कर पाएँ, उनमें काम कर पाएँ, तो वहाँ पे भी ये यूज़ होता है stack. देन हो गया ब्राउज़र हिस्ट्री में भी stack यूज़ होता है। जैसे अगर हम कोई भी पेज विजिट करते हैं अपने ब्राउज़र पे तो वो हमारे stack मेमोरी में push होता है। फिर जैसे हम बैक बटन प्रेस करते हैं वो हमारे stack मेमोरी से pop हो जाता है, यानी चला जाता है। तो अगर आप मल्टीपल पेज विजिट कर लिए हैं, जब आप बैक बटन प्रेस करोगे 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 तो वो स्टेप बाय स्टेप बैक होगा, ठीक है। सबसे लास्ट में जो आप पेज ओपन करोगे वो सबसे पहले कट होगा, ठीक है। तो वहाँ पे भी ये यूज़ होता है। और ब्राउज़र का हिस्ट्री वाला पेज भी अगर आप ओपन करके देखेंगे तो सबसे लास्ट में आप जो पेज विजिट करे रहेंगे वो हिस्ट्री में सबसे पहले दिखेगा और वो सबसे पहले डिलीट होगा अगर आप वन बाय वन डिलीट करोगे तो। टास्क मैनेजमेंट के केस में भी stack परफॉर्म होता है, वहाँ पे भी stack यूज़ होता है लिफो। अगर आप ऑपरेटिंग सिस्टम को ही देखेंगे वो अपने टास्क को मैनेज करने के लिए और इंटरप्ट करने के लिए stack को यूज़ करता है। stack नेचर वहाँ पे भी फॉलो होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। तो ये हो गए एप्लीकेशंस ऑफ stack जो आपको पता होना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो, तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करिएगा।